नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आप लोगों को स्ट्रॉबेरी की खेती कैसे की जाती है और उसका मैनेजमेंट भी कैसे हो करना चाहिए, ये मैं आया हुआ हूँ बनारस के एक इंजीनियर जो रिटायर हो चुके हैं और खेती बाड़ी में उनकी रुचि है इतनी कि वो एक आधुनिक तरीके की खेती स्ट्रॉबेरी की हमारे इस बनारस के चिरई गांव ब्लॉक के अंतर्गत ये आ, एक ऐसे गांव में कर रहे हैं जहां के 20 किलोमीटर की परिधि में कोई इस तरह की खेती नहीं कर रहा है। किसान भाइयों, ये एक मॉडल हैं और मॉडल ही नहीं, ये आपके लिए कि आप लोग इसको देखिए, समझिए और अपने आप को बदलिए। धान गेहूं में ही लिपटे रहिएगा तो आज की जो महंगाई है और आज का जो वर्तमान की स्थिति है उसको आप नहीं संभाल पाइएगा। इसलिए बड़े पैमाने पर आपने किया है तो आपने छोटे पैमाने से इसको करिए और थोड़ा करके सीखिए, फिर अगर आपको अनुभव प्राप्त हो जाता है तो ज़्यादा करिए। मैं ले चलता हूँ आपको हम अपने आदरणीय अनिल कुमार सिंह इंजीनियर साहब के पास, वो आपको स्ट्रॉबेरी की खेती कैसे करनी है ये आपको समझाएंगे। सर,
क्या चाहते हैं? आपको खेत लगाने के लिए इसको मेड़ के ऊपर लगाना है और मेड़ के ऊपर ये एक एकड़ में 18 से बाईस हज़ार पौधे लगते हैं। अगर आप पौधे से पौधे की दूरी एक फुट मेंटेन करते हैं और एक मेड़ जो कि करीब सवा फुट चौड़ी है उसके ऊपर दो लाइन में लगाते हैं आप, तो अट्ठारह हज़ार पौधे लगेंगे। और अगर ट्रायंगुलर पिच में लगाते हैं तो आपको बाईस हज़ार पौधे प्राप्त होंगे। ट्रायंगुलर पिच में लगाने पे आपको ड्रिप की दो लाइनें डालनी पड़ेंगी और अट्ठारह अट्ठारह हज़ार पौधे जो दो रो में लग रहे हैं उसमें आपको ड्रिप की एक लाइन डालनी पड़ेगी। और मेड़ को आपको मल्चिंग पेपर से कवर करना पड़ेगा। मल्चिंग पेपर जो है आप दोनों तरह से कर सकते हैं कि अगर मल्चिंग पेपर पहले ड्रिप लाइन बिछा के ऊपर से मल्चिंग पेपर लगा के तब आप पौधे लगा लें, या पहले पौधे लगा लें बाद में मल्चिंग पेपर बिछा लें। तो अगर आप
अच्छा होगा कि पहले मल्चिंग लगा लें।
अगर आप मल्चिंग पहले लगाते हैं तो पौधे की ग्रोथ नॉर्मल होगी, और अगर आप मल्चिंग बाद में लगाते हैं तो पौधे की ग्रोथ थोड़ी एक्सेलरेटेड होगी, क्योंकि आप उस केस में स्प्रिंकलर से पानी दे करके पहले दो तीन हफ़्ते में पौधे को ज़्यादा अच्छी तरह से ग्रो कर सकते हैं। तो करीब करीब दो से तीन हफ़्ते के बाद आप फिर स्विच कर सकते हैं मल्चिंग पेपर बिछा करके। उसमें पौधे का ग्रोथ, इनिशियल ग्रोथ अच्छा हो जाएगा तो आपका फ्रूट क्वालिटी जो है वो इम्प्रूव हो जाएगा।
अच्छा अच्छा आपका ये फ्रूट साइज़ बहुत अच्छा है और बड़े साइज़ का है तो इसकी वैरायटी कौन सी है?
ये विंटर डाउन वैरायटी है जो हमने लगाई हुई है।
हम्म।
ये करीब तीन चार तरह के पौधे आते हैं और अर्ली वैरायटी जो होती है वो विंटर डाउन होती है। इस
हमारे यहाँ का क्लाइमेट 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है सर तो ये आप बताएँ कि इस क्लाइमेट के लिए कौन सा पौधा किस वैरायटी का पौधा सूटेबल होगा?
तो ये विंटर डाउन इसलिए लगाया जा रहा है कि ये रिलेटिवली ज़्यादा टेम्परेचर बर्दाश्त कर पाता है। ये strawberry basically cold climate fruit है और हमारे यहाँ का जो टेम्परेचर है ये जब थर्टी के नीचे आने लगता है उसके बाद ये लगाया जाता है तो इसका पैदावार जो है कि बुआई जो है वो सितंबर माह या अक्टूबर माह में करनी चाहिए।
अच्छा पौधरोपण का काम अक्टूबर में ही या सितंबर में कर, लास्ट में करना चाहिए।
हाँ हाँ और इसका पौधा जो है वो खुद भी बना सकते हैं। स्ट्रॉबेरी का जो फल है वही बीज है तो उसके छोटे छोटे बारीक बारीक स्लाइस काट करके अगर आप बोएँगे तो उससे पौधा तैयार हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन पौधा तैयार करने के लिए टेम्परेचर रेंज जो है वो दो से लेकर के बारह पंद्रह डिग्री की रेंज में होना चाहिए। तो ये पौधा जो है बेसिकली हिली रीजन में तैयार किया जा सकता है।
हम्म
और हिंदुस्तान में ये बहुत बड़ी तादाद में जो है महाबलेश्वर का जो एरिया है पूना का, पूना ज़िले का, वहाँ पे किया जाता है और वहाँ करीब करीब पिचासी परसेंट स्ट्रॉबेरी भी वहीं पैदा की जाती है। और उसके सिवाय हरियाणा का जो अपर एरिया है, जो हिल की साइड में टच कर रहा है, वहाँ पे या कुल्लू मनाली में इसके पौधे नॉर्थ के एरिया में डेवलप किए जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
सरकार की ओर से जम्मू रीजन में भी प्रोत्साहन दिया जा रहा है, बट अभी उधर पे कोई बहुत क्रेडिबल बिक्री नहीं हो रही है।
हम्म। अच्छा आपने डेढ़ एकड़ में लगाया है अपना स्ट्रॉबेरी तो इस स्ट्रॉबेरी से टोटल उत्पादन का क्या उम्मीद आप रखे हैं?
कितना हो जाएगा टोटल? एक सेकंड सर, आप इसको रोक लीजिए, फिर बताते हैं आपको।
अभी ये कैलकुलेट कर रहे हैं कि ये डेढ़ एकड़ से ये कितना उत्पादन कर लेंगे। अभी हम अब तीसरे एपिसोड में आपको हम पूरा और डिटेल आपको बताएंगे, उसको ध्यान में रखेंगे।
हम लोगों का है।